नमस्कार, Medicine News में आप सबी का स्वागत है बहुत सारे महिलाई इसे इस्तिमाल करती है तो जाहिरें किसी महिला की कमेंड के बाद ही मैंने इसका रेविव बनाना सोचा है दोस्तो इसका नाम है Cleanse of V3 जो महिलाई द्वारा इस्तिमाल की जाने वाली वजानल Suppository है अब ये Cleanse of V3 जो है इसका इस्तिमाल महिलाई कौन-कौन से विकरों में करते है इसके बारे में ब्रिफ्ली जैन करें लेंगे दोस्तो Suppository यानि कि ये ओरली नहीं ले जाती Cleanse of V3 देखे तीन इसे कैपसूल होती है जिसका निर्मान किया है वजानों से इसके लिए ये फॉर वजानल इंसर्जन के लिए है जो कि रेसलेंड का बहुत ही बड़ा कौलिटी का प्रोडॉक्ट है इसमें दो प्रोडॉक्ट यानिके दो कंटेंट है इसे बच्चों से दूर रखना है अभी इसका एड्मिनिस्ट्रेशन कैसे करते है ये तो बताने कि कोई आवर्श रखता नहीं है Cleanse of V3 में जो कंटेंट इसे इसे दूर रखने के लिए अतिन तुलाब दाएगी सिर्फ तीन दिन में के अंदर एचिंग गायब हो जाती है अब ये देखिए यहाँ पर condition दिया है यानिकी indication दिया है कि कौन-कौन से विकारों में इसका उपयोग क्या जा सकता है पहला तो है Candida vulvitis यानिकी inflammation यानिकी gelan और vulva का gelan होना vaginal mycosis यानिकी white discharge का इलाज करने के लिए या पर देखिए लुकोरिया लिखा भी है और इसका इस्तिमाल करने के बाद जो भी recurrent और बार बार होने वाला infection है वो भी दूर हो जाता है vaginal candidiasis, bacterial vaginities, infective leucoria, mixed infection अकर blindly भी इस्तिमाल कर सकते है तो ले सकते है मगर याद रखिए डॉक्टर की सला से इसे इस्तिमाल करना है ना कई इसे खाना है लिखाने वाली medicine नहीं है cleanse up V3 बहुत सारी महिला इस्तिमाल करते हैं मगर सिर्फ डॉक्टर की सला के सला से ही इस्तिमाल करना है सला बिना इस्तिमाल नहीं करना है क्लीन सब वीत्री आपको फ्रीज में रखकर इस्तेमाल करना है और जो भी केमिस्ट आपको ऐसे ही काउंटर पर खरिद बेचता है तो ऐसा खरीदे ना क्योंकि या पर देखिए कंडिशन लिखी है कि आपको 30 टेंपरिचर के आसपास या फिर 25 के ऊपर हो तो नहीं आप खरिद सकते हैं क्योंकि उसकी एफिकैसी कम हो सकती है चनलाइट और मॉइस्टर से इसे दूर रखना है मगर फ्रीजमर रखना आउशकता है क्लिंसप वित्री आप ओंलेंग खरिच सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद